नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका अपने YouTube channel autism and mom पर। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मेरे दो बच्चे हैं, श्लोक और सात्विक। सात्विक बड़ा बेटा है, पाँच साल का है और उसे autism है। और आ, मैं उसकी घर पर ही therapy करती हूँ काफ़ी टाइम से और काफ़ी मुझे प्रोग्रेस भी दिख रही है, तो इस वजह से मैं अपने सारे वीडियोस यूट्यूब पर भी शेयर कर रही हूँ। तो आज की जो वीडियो है वो तो मैंने किसी और पर सोची हुई थी, लेकिन एक सिस्टर ने कमेंट करके बोला है कि आ, सिटिंग पर, sitting_tolerance पर वीडियो बनाई है, तो मैं आ, अपने बेटे की जो sitting_tolerance है उस पर आ, क्या करना चाहिए इसके बारे में आज मैं बताऊंगी। आ, जो sitting_tolerance है वो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो गई है। वो अब मैं उसे दो दो घंटे भी बैठा लेती हूँ आराम से। पहले वो पाँच मिनट भी नहीं बैठ पाता था, मतलब पाँच मिनट मतलब ये मान लो कि मुझे उसे ज़बरदस्ती पकड़ के बैठाना पड़ता था। तो मैंने सोचा भी नहीं था कि वो इतनी देर मेरे साथ बैठेगा। मैं अगर उसे कहीं लेके भी जाती हूँ तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है, मतलब उसे बैठा ही रहना पड़ता है। थोड़ा इंस्ट्रक्शन देने पड़ते हैं कि बैठे रहो, बैठे रहो, बैठे रहो, तो वो बैठा रहता है। तो मैंने उसकी sitting_tolerance कैसे बढ़ाई, तो सबसे पहले सबसे पहले आपको ये जानना है कि आपका बच्चे में क्या प्रॉब्लम है। सब, सबसे पहले प्रॉब्लम हो सकती है हाइपर एक्टिविटी की। आपके बच्चे में अगर हाइपर एक्टिविटी है तो आपको जो मैंने आपको पहले एक्सरसाइज बताई है वो करनी है, जो थेरेपीज़ बताई हैं जैसे जॉइंट कॉम्प्रेशन हो गया और ब्लैंकेट रैपिंग therapy हो गई, ये करा सकते हैं। इसके अलावा क्या कर सकते हैं, आपकी मॉर्निंग टाइम में बच्चे को उठा करके आप पार्क ले जा सकते हैं। इससे क्या होगा कि वो पार्क में खेलेगा, झूलेगा, इधर भागेगा उधर भागेगा, तो उसकी जो एनर्जी है वो चैनलाइज होगी। पार्क सबसे ज़्यादा एनर्जी जो बर्न होती है वो होती है साइकिल से या फिर स्विमिंग से। अगर आपको स्विमिंग आती है तो ये तो बहुत अच्छी बात है, अगर स्विमिंग नहीं आती है तो आप साइकिल सिखाइए। साइकिल से सबसे ज़्यादा एनर्जी बर्न होती है, तो आप उसे साइकिल से चार, चार चक्कर लगा लीजिए पार्क के, और तो उससे क्या होगा कि उसे थोड़ी एनर्जी उसकी बर्न होगी, थोड़ा रिलैक्स होगा। उसके बाद आपको सिटिंग वाली therapy करानी है। दूसरी बात मैंने क्या किया था कि मैंने अपने डाइटियन डाइटिशियन से कंसर्न किया था, तो उन्होंने थोड़ा डाइट डाइट में भी थोड़ा कंट्रोल करने के लिए कहा था, जैसे कि मीठा कम करने के लिए। आप चाहें तो आप भी किसी डाइटिशियन से अपने बच्चे को किसी डाइटिशियन को दिखा करके उसकी जो है डाइट लिखवा सकते हैं और उसी के अकॉर्डिंग आप उसके जो शुगर है शुगर पर कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि शुगर से एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई होती है। तो शुगर मैं उसको फ्रूट्स के थ्रू देती हूँ या फिर जैगरी कभी दे देती हूँ या फिर डेट्स देती हूँ। मैं उसे वाइट शुगर बिल्कुल भी नहीं देती हूँ। कभी छः महीने में एक बार कभी किसी बर्थडे पार्टी में चले गए या फिर बाहर चले गए, मजबूरन देना पड़ जाए तो मैं दे देती हूँ, अदरवाइज़ मैं अवॉइड ही करती हूँ। मैंने सबको इंस्ट्रक्शन भी दे रखी है कि अगर किसी को मेरे घर आना है तो प्लीज़ चॉकलेट, टॉफ़ी, चिप्स वगैरह कुछ नहीं लाएंगे, अगर लाना ही है तो फ्रूट्स लेके आएंगे और कुछ नहीं लेके आएंगे। ये सब चीज़ अगर आप कर लेंगे तो हाइपर एक्टिविटी कम होगी इससे, तो आप सिटिंग पर काम कर सकते हैं। अब आप सिटिंग पर कैसे काम करेंगे वो मैं लेके चलती हूँ आपको अपने बेटे के पास। तो दोस्तों मैं इसे बिल्कुल कोने वाली जगह में बैठाती हूँ ताकि ये यहाँ से बिल्कुल हिल ही ना पाए। नहीं, अब मुझे बैठाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब मैं पहले इसे बैठाती थी तो मैं ऐसे ही बैठाती थी क्योंकि ये इसको ऐसे बैठाना पड़ता था, ये हाथ पकड़ के ये रोता रहता था, चिल्लाता रहता था, बहुत रोता था। मुझे भी बहुत रोना आता था कि ये रो रहा है और मैं ऐसा कर रही हूँ, लेकिन आज मुझे रिज़ल्ट दिख रहा है कि उस समय मैंने सहन किया तो आज मुझे रिज़ल्ट दिख रहा है। तो ऐसे बैठाना पड़ता था, इसे दो मिनट भी नहीं बैठा पाती थी मैं। मैंने दो मिनट से स्टार्ट किया, दो मिनट, फिर दस दिन बाद पाँच मिनट, फिर दस मिनट, ऐसे करते करते मैं पंद्रह मिनट में आई, फिर आधा घंटा आई। तो आपको ऐसे बैठा के बच्चे को इंगेज करना है। अब इंगेज कैसे कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पर ये लेके आई हूँ, आप यहाँ पर ये लगवा सकते हैं, यहाँ पर लगवा सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपके finemotorskills भी डेवलप होंगे और साथ में वो बैठा भी रहेगा। और इसके अलावा मैं आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप वो चीज़ रख सकते हो जो आपके बच्चे को सबसे ज़्यादा पसंद है। अधिकतर बच्चों को पानी बहुत पसंद होता था। मैंने जब ये थोड़ा बहुत बैठना शुरू किया, इसने दो मिनट बैठना स्टार्ट किया, तो मैं क्या करती थी, इसके इसको पानी बहुत पसंद था तो मैं एक बड़ा सा टब लेके पानी रखती थी और ये पानी में अपने आप छप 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 खेलता था और तो इससे काफ़ी देर ये बैठ जाता था। और फिर उसके बाद मैंने क्या स्टार्ट किया कि आटा आटा गीला करके बिल्कुल कीचड़ जैसा बना देती थी और उसमें खेलता रहता था। तो इससे दो फ़ायदे होते थे, एक तो बैठा रहता था, सिटिंग तो इसकी बढ़ी रही है, उसके बाद जो Tactile वाली जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो रही है। ये क्या है बाबू? एम डब्ल्यू है, ठीक है, M.
M.
तो ये Tactile वाली जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो रही है। तो इसी तरीके से मैं इसे बैठाए रखती थी। फिर जैसे और बच्चा एक ही चीज़ बार बार नहीं करता है। जब मैं उसे पानी से खिलाती थी और जब वो बोर हो जाता था, मैं तुरंत पानी हटा करके दूसरी चीज़ ले आती थी ताकि उसका ध्यान भागने से हटके इसमें लग जाए, कि ये खेलने लग जाए। इस तरीके से मैं बच्चे को बैठाए रखती थी, उसका sitting tolerance इसी वजह से बढ़ा है। अब तो वो काफ़ी देर बैठ जाता है। जैसे अगर ये भागने की कोशिश कर रहा है तो मैं इसे ये दे दूँगी, ये ए बी सी डी है और या फिर फ्रूट्स हैं, ये सब चीज़ मैं यहाँ पर ऐसे रखे रहती थी। ये ये एनिमल्स हैं, ये फ्रूट्स हैं और ये कुछ फ्लैश कार्ड्स हैं।
ये फ्लैश कार्ड्स हैं।
N
तो ये देखो, ये ये आराम से इसका, इसमें इसके टेक finemotorskill भी डेवलप हो रहे हैं और इसका जो आई हैंड कोऑर्डिनेशन है वो भी बढ़ रहा है और साथ ही साथ sitting tolerance भी बढ़ रही है। अब दूसरा मैं यूज़ करती हूँ ये बच्चों को क्ले से खेलना और स्लाइम से खेलना तो बहुत ज़्यादा पसंद है।
Helmet.
तो इससे खेल रहा है तो इसके Tactile सेंस की प्रॉब्लम दूर हो रही है और उसकी sitting tolerance भी बढ़ रही है। एक क्ले है बाबू, क्ले ए बना दिया, अच्छा।
A.
और ये एनिमल्स के साथ भी बहुत अच्छे से खेलता है। ये बना करके बोलता है कि मैंने ज़ू बना दिया है, ज़ू ज़ू करके आता है मेरे पास, तो इनसे भी खेलता है। तो ऐसी चीज़ों से आप इसे आराम से बैठा सकते हैं और ये आराम से बैठा हुआ है, इसका आई हैंड कोऑर्डिनेशन भी बढ़िया हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, Tactile भी मिल रहा है इसे। और अगर उसे प्यास लगी तो इसे बीच बीच में पानी भी पिलाते रहिए, उसका भी मैं इंतज़ाम करे रखती हूँ जब भी मैं ये कराती थी। अब मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है इसको, अब तो ये बैठा रहता है। हाइपर एक्टिव अभी भी है, उस पर काम चल रहा है अभी इसका। तो देखा दोस्तों कैसे ये बिज़ी है अपने उसमें, अपने गेम में। तो ये इसी तरीके से आपको sitting tolerance बढ़ानी है, एक दिन में नहीं आएगी। मैं हमेशा ये आपसे कहती हूँ, एक दिन में कुछ भी नहीं होगा, आपको बैठने रहना पड़ेगा, अपना सारा काम छोड़ना पड़ेगा घर का। मैं सच बता रही हूँ, मैंने अपने घर का सारा काम छोड़ रखा था। मैं झाड़ू पोछा ये सब बहुत कम करती थी, अपने बच्चे पर ध्यान देती थी।
Doll, doll, cow, elephant, little.
तो ये सब चीज़ तो ये सब चीज़ आपको भी करना पड़ेगा। तो I hope आपको वीडियो पसंद आए और अगर आपको अच्छी लग रही है तो ये चीज़ आप अपने बच्चे पर करवाएं और ज़रूर फ़ायदा होगा। और, और मेरी शुभकामनाएं तो हैं ही आपके साथ। और आज की वीडियो मैं यहीं पर करते ख़त्म करती हूँ।
E, my A, bye,
तो फिर बाय बाय करो सात्विक, बाय करो यहाँ ऐसे इधर देख के।
bye, bye.
तो मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।